दोस्तो यदिया इंवेस्मेंट एकाड़ेमी में आपका स्वागत है दोस्तो पिछले हफ़ते हमने आलफा, बीटा और आर्स्क्वैड के बारे में बात की उस विडियो में हमने कहा था कि यदि आप कुछ टर्म्स के बारे में अवगत हैं और अलग-अलग प्रकार के रिटर्न्स पढ़ना जानते हैं तो आप इंवेस्मेंट के लिए फंड खुद चुन सकते हैं इस विडियो में हम स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में बात करने वाले हैं आने वाले कुछ विडियो में हम शाप रेशो और सौटीनो रेशो के बारे में भी बात करेंगे और एक्सपेंस रेशो और टर्न ओवर के बारे में भी बात करेंगे अलग-अलग रिटर्न्स पर अलड़ेडी एक हमारा विडियो हैं जिसमें हमने CAGR, Absolute Returns, Trading Returns इत्यादी के बारे में बात की हुई है तो यदि आप इन रिटर्न्स को पढ़ना जानते हैं और इन रिस्क रिटर्न पारमीटर्स को भी पढ़ सकते हैं तो आसानी से इंवेस्मेंट के लिए खुद फंड चुन सकते हैं Standard Deviation समझने में काफी आसान टर्म है यह बताता है कि आपकी इन वेस्मेंट या आपका फंड कितना वॉलेटाइल या कितना रिस्की है अब यदि मैं एक दिये समय में जानती हूँ कि मेरे mutual fund ने क्या-क्या रिटर्न्स कमाए हैं तो मैं आसानी से mean returns या average returns निकाल सकती हूँ मगर यदि मुझे पता है कि मेरा mutual fund इस average returns की तुलना में कितना उपर या कितना नीचे जा सकता है तो मैं sure हो सकती हूँ कि एक स्तर से नीचे वो नहीं आएगा यानि एक प्रकार से standard deviation आपके mutual fund की stability आपको बताता है उधारण के तौर पर DSP BlackRock Micro Cap Fund का standard deviation 16.08 है जबके उसके average returns या mean 22.51 है यह data 15 अगस 2017 के हिसाब से लिया गया है तो इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि DSP BlackRock Micro Cap Fund अपने average returns जो की 22.51 है उससे 16.08% उपर या फिर 16.08% नीचे के returns दे सकता है stable funds जैसे के debt funds का standard deviation equity के comparison में हमेशा कम ही होगा उधारण के तौर पर हमने अभी DSP BlackRock Micro Cap Fund का standard deviation देखा जो के लगबग 16% का था HDFC Midterm Opportunities Fund जो के एक debt fund है उसका standard deviation 15.08.2017 के हिसाब से 1.58 है तो यानि इसका अर्थ यह है कि HDFC Midterm Opportunities Fund अपने average या mean returns से लगबग 1.5% के returns उपर या नीचे दे सकता है अब यदि हम equity category को ही ले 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 तो last cap funds जो equity category में stable माने जाते हैं उनका standard deviation mid और small cap funds से हमेशा कम ही होगा high standard deviation वाली categories जैसे के equity categories में stable categories जैसे के debt funds के comparison में ज़्यादा returns मिलने की समभावना होती है और इसलिए जब हम category wise देखते हैं तो high standard deviation को बूरा नहीं माना जा सकता यदि किसी mutual fund का performance काफी stable हो तो standard deviation zero भी हो सकता है याद रखिए जब भी आप standard deviation के basis पर दो funds को compare करें तो उन दो funds को एक ही category का होना चाहिए क्योंकि हर एक category का risk यानि के volatility और returns अलग-अलग होते हैं याद रखिए जब भी आप दो funds को compare करें तो ये सारे जो risk return parameters हैं जैसे के standard deviation, alpha, beta, sharp ratio, इत्यादी इनको एक-एक कर ना देखें, इनको एक साथ देखें ताकि आप दो funds को analyze कर पाएं इन सारे risk return parameters के calculation की frequency अलग-अलग investment websites और mutual fund websites पर अलग-अलग हो सकती है तो जब भी आप दो funds को इन सारे parameters पर compare करें तो याद रखिए ये सारे values एक ही जगे से लें तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही आशा करते हैं standard deviation का मतलब इस वीडियो के माधियम से समझा पाए हो इस वीडियो को देखने का शुक्रिया, ऐसे ही कुछ और topics के बारे में जानने के लिए हमारा channel देखते रहें यदि आपके कोई सवाल हो तो नीचे comment section में हमें पूछ सकते हैं और यदि आपको हमारा channel अच्छा लगता हो तो subscribe करना ना बोलें, subscription बिल्कुल free है दोस्तो जाने से पहले हम आपको एक बात से अवगत कराना चाहते हैं आपके comments के द्वारा, emails के द्वारा और बाकी चानल से हमें बहुत सारे प्रशना SIP और mutual funds पर पूछे जाते हैं ऐसे ही 108 प्रशनों का संचेकर यदने Investment Academy ने एक book की है जो आप Amazon, Flipkart और बाकी चानल पर खरीद सकते हैं इस book को खरीदने का link इस video के description में भी दिया गया है तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक Happy Investing